This is video number five on the same numericals what we are doing actually. उसी का एक और सर्किट दूँगा, उसी उसी तरह की प्रॉब्लम है, आप खुद भी आपको ट्राई करनी आनी चाहिए, लेकिन स्टिल मैं एक्सप्लेन करूँगा इसके अंदर। आप लोग ऐसा कर सकते हो कि आप प्रॉब्लम देखो और उसको खुद ट्राई करो, बाद में वीडियो देखो इसकी, ठीक है? आप ऐसा कर लो, ये ये प्रॉब्लम है आपकी, इस प्रॉब्लम पे ट्राई करो खुद से। सेम प्रॉब्लम है, कुछ भी नया नहीं है इसमें, सिर्फ वैल्यूज़ चेंज्ड हैं, पोलैरिटीज़ चेंज्ड हैं, अब उसके अकॉर्डिंग काम करना है सारा, ठीक है? मैं आपको बताता जाता हूँ, आप लोग यहाँ पे पॉज करके खुद ट्राई कर सकते हो, ठीक है? तो देखो इसके आगे क्या करेंगे हम। पहले मान लो स्विच ओपन है, स्विच जब ओपन है ये कनेक्शन नहीं है, जब कनेक्शन नहीं है तो जो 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 पोटेंशियल है वही रहेंगे, वो कैसे चेंज होंगे? ये कैपेसिटर पहले से चार्ज है, वो एनर्जी स्टोर करके आया है, कितनी कितनी चार्ज लेके आया है इस प्लेट के ऊपर, प्लस टू सी वी. यहां पे लिखने की जरूरत नहीं होती, इसी का माइनस होता है, नहीं भी लिखोगे तब भी चलेगा, एक ही प्लेट की लिखोगे तब भी चलेगा, ठीक है। ये कहानी है। इससे बेसिस पे इनिशियल एनर्जी निकल गई कितनी, half C V square, two V volt, two V volt है ये, टू वोल्ट नहीं है, टू वी वोल्ट है, ठीक है। तो कितना आ गया, two C V square initial energy मैंने की है, देखो आपको साथ साथ में करके दिया, इस बार मैंने सब साथ साथ में किया। देखो सर्किट को भी देखो, ओपन कैसे रखा है मैंने स्विच को, अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है इससे। इतना टाइम नहीं देंगे आपको करने के लिए आपने, लेकिन अपने दिमाग में बिठा लेना कि ये हो रहा है, ये सब विजुलाइज करवाने के लिए आपको कि क्या मतलब है स्विच ओपन मतलब कनेक्शन ही नहीं है, कनेक्शन नहीं है तो बैटरी कैसे अपना उसके ऊपर इन्फ्लुएंस फेंक सकती है, कैसे काम कर सकती है जब तक कनेक्शन ही नहीं है। आगे ये तो वही निकाला, अगला देखो अब क्या होगा, कनेक्शन हो गया, कनेक्शन होते ही हमें पता चल गया कैपेसिटर की वोल्टेज कितनी हो जाएगी बैटरी के कारण, जितनी बैटरी की है कितनी, सिक्स वोल्ट। पोलैरिटीज कैसी होंगी, जैसी बैटरी की हैं, बैटरी का अगर पॉजिटिव कहाँ है इधर, तो इसका भी पॉजिटिव कहाँ आएगा इधर, जैसे बनाया है मैंने इस बार, ठीक है वैसा आया। इस बार हमने फाइनल एनर्जी निकाल ली, चार्ज मैंने लिख दिया है यहाँ पे, चार्ज आपको दिखाई दे रहा होगा, चार्ज जो लिखा है मैंने plus six C V minus six C V. Final energy हमने निकाल ली कितनी, ये आ गया half C V square, C V square, six volt, six V volt है ये, सिक्स वोल्ट नहीं है, सिक्स वी वोल्ट है, कंफ्यूज नहीं होना इसमें, ठीक है। एटीन आ गया कैलकुलेशन करके, हो गया। अब यहां पे समझने वाली बात थी, यहां पे मैं आपको बताता हूं।
पहले यहाँ पे कितना चार्ज था? प्लस टू सी वी, यहाँ पे छोड़ दो उसको, प्लस टू सी वी क्या बन गया? प्लस सिक्स सी वी। इसका मतलब इसने कितना चार्ज दिया? फोर सी वी। खत्म हो गया question. Work done by battery positive है, बिल्कुल पॉजिटिव है, क्योंकि पॉजिटिव से चार्ज निकल रहा है। जब पॉजिटिव के अंदर एंटर करेगा तो नेगेटिव वर्क डन होगा। तो वर्क डन कितना आया? क्यू वी। क्यू क्या है? टू फोर सी वी, ये चार्ज की वैल्यू है। Four C V multiplied by six V, answer twenty four C V square. Energy gained कितनी है? Energy gained is equal to, energy gained is equal to, पहले कितनी थी, पहले कितनी थी उसमें से माइनस करना पड़ेगा, मुझे याद नहीं है, देख लेते हैं। पहले कितनी थी? टू, अब कितनी हो गई? एटीन। एनर्जी गेन्ड कितनी हो गई? सिक्सटीन। लिखा है सब मैंने। वर्क डन बाय बैटरी निकाल लिया, अभी आपको सिखाया, ठीक है। फिर आगे बढ़े, energy generate, sorry heat generated, work done by battery मैंने पूरा नहीं लिखा है, शॉर्टकट में लिखा है। Energy gained by capacitor, capacitor, energy gained by capacitor sixteen, समझो कैसे, eight C V square is the heat generated. Thank you.